हेलो नमस्कार एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से OnlyIAS हिन्दी माध्यम पे। दोस्तों, चाहे himachal pradesh हो चाहे kerala हो, क्लाउड बर्स्टिंग वाले इवेंट्स देखने को मिले हैं और लैंडस्लाइड भूस्खलन जैसे इवेंट्स देखने को मिले हैं। क्या होता है बादल फटना और क्या होता है भूस्खलन, ये बहुत ही खतरनाक तरीके से होने वाली प्राकृतिक आपदाएँ जान और माल की हानि के लिए तो रेस्पॉन्सिबल है ही, इसका कहीं न कहीं वृहद तौर पे प्रभाव हमारी अर्थव्यवस्था और रोजमर्रा के जीवन पे भी देखने को मिल सकता है। आइए इसके लिए हम परीक्षा के माध्यम से कहीं न कहीं जो हमारा सिलेबस जो है उसके अकॉर्डिंग इसके एनालिसिस करते हैं टू द पॉइंट। अभी हमें देखने को मिला है himachal pradesh में लगातार चार जगह पे cloud burst के इवेंट्स देखने को मिले हैं। हम kerala के wayanad की बात करते हैं तो kerala के wayanad में भी हमें हैवी रेन, टोरेंशियल रेनफॉल होने के कारण आ, आ, wayanad के अंदर तीन से चार गांव जो है अलग-अलग वह लगातार मड फ्लो, लैंडस्लाइड्स और इन सभी चीजों के कारण दो सौ से ज्यादा लोगों के हताहत होने की आज शाम तक की ये खबर देखने को मिल रही है। cloud burst से समझना शुरू करेंगे। सबसे पहले तो cloud burst क्या होता है, बादल फटना क्या होता है। देखिए जनरली बादल के अंदर जलवाष्प होती है और जलवाष्प संघनित होती रहती है धीरे-धीरे और वह वर्षा की बूंदों के रूप में वर्षण होता रहता है। बट अगर यही बादल की बूंदें जो कहीं न कहीं बहुत ही कम समय में, अल्पकाल में तीव्र वर्षा होने लग जाए, जैसे अगर हम कहें एक बीस से तीस स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है और छोटे से भूभाग के अंदर एक घंटे में ही सौ मिलीमीटर से ज्यादा वर्षा हो जाए तो अपने आप में ये अप्रत्याशित वर्षा एक बहुत ही ज्यादा जलराशि है दोस्तों, और इस अमाउंट को कहीं न कहीं झेल नहीं पाता है जो भी टोपोग्राफी होता है, चाहे पहाड़ हो, पठार हो, मैदान हो, उसके ऊपर उसका एक नकारात्मक आपदात्मक प्रभाव देखने को मिलता है। और यही नहीं, हमारे मानसून के कारण जैसे बंगाल की खाड़ी में अभी मानसून देखने को मिलेगा आपको, अरब सागर में जो है साउथ वेस्ट मानसून देखने को मिल रहा है आपको। ये मानसून की जो ब्रांचेस है जब ये इंडिया के सब कॉन्टिनेंट में पहुंचती है, चाहे kerala वाले रीजन में हिट कर रही है, चाहे उत्तर भारत के मैदान और फिर वहां, वहां से हिमालय वाले क्षेत्र में, जैसे जैसे वहां तक जाती है नॉर्मल सत्तर अस्सी किलो, आ, आ, सत्तर अस्सी मिलीमीटर पर आवर की लगभग यहाँ पे रेनफॉल होना, इसको हाई रेनफॉल कैटेगरी में रखा जाता है दोस्तों। उसके उपरांत अगर हम बात करें, अगर एक साथ कंडेंसेशन बहुत ही ज्यादा हो जाएगा तो ऐसा लगेगा जैसे बादल जो है उसमें से अत्यधिक अमाउंट में जो है पानी वो नीचे पहुंच चुका है। सो, नीचे चाहे जमीन हो, चाहे पहाड़ हो, चाहे ढलान हो, चाहे कोई जलाशय हो, चाहे कोई ग्लेशियर ही क्यों ना हो, इन सभी चीजों पे एक नकारात्मक प्रभाव उसका देखने को मिलता है, जिसे हम cloud burst इवेंट कहते हैं। इससे क्या होगा, अचानक ज्यादा मात्रा में जल आ जाने से आपको देखने को मिलेगी फ्लैश फ्लड्स, बहुत ही ज्यादा मात्रा में जो अकस्मात बाढ़ देखने को मिल सकती है। लोगों को पता ही नहीं होगा कि यहां से दो किलोमीटर ऊंचाई के ऊपर एक बादल फटा है और वो बादल का पानी दस पंद्रह मिनट में दो किलोमीटर की आ, आ, जो है स्लोप के ऊपर नीचे आने के बाद में कई सारे गांवों को, कई सारे जलमार्गों को, कई सारे पुलों को डिस्ट्रॉय करता हुआ जाता है। यहां पे पशु, खेत हो, चाहे जलमार्ग हो, यही नहीं कनेक्टिविटी जो है उस एरिया की वो पूरी चरमरा जाती है, जैसा कि अभी वायनाड में भी देखने को मिल रहा है। बादल फटना आप लोग समझ पा रहे हैं दोस्तों। जनरली इसके पीछे रीजन हमने बताया है कि प्रेसिपिटेशन, कंडेंसेशन, कहीं कहीं संघनन जो है बादलों में उसकी दर ज्यादा हो जाना। यहाँ पे बादलों में जो सापेक्षिक आर्द्रता है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, मतलब कितने प्रतिशत अपनी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी के कितने प्रतिशत में मॉइस्चर या जलवायु जो है, जलवाष्प जो है उसके पास में है, और बादल आवरण अगर अधिकतम स्तर पे यहाँ पे देखने को मिले, तापमान जो है यहाँ पे कम देखने को मिले, हवाएं यहाँ पे मंद हो, तो ऐसी परिस्थितियों के अंदर यहाँ पे बादल बहुत तेज मात्रा में संघनित हो जाते हैं, बहुत ही जल्दी संघनित होते हैं, फलस्वरूप बहुत ही ज्यादा मात्रा में वर्षा देखने को मिलती है। और इसी ज्यादा मात्रा में वर्षा देखने को मिले तो हम उसे क्या कह देते हैं कि सर आपका cloud burst है, ये तो ये तो बादल फट चुका है। बादल से धीरे धीरे बारिश हो रही होती है तो हमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, राइट। सो बट अगर ये कि ये मात्रा अगर 100 मिलीमीटर पर आवर से भी ज्यादा हो जाए तो अपने आप में ही यह एक घटना का, एक त्रासदी का स्वरूप ले सकती है। यहाँ पे जैसे हमने रुद्रप्रयाग में देखा है, चमोली में देखा है, अभी हाल ही में हमने रामपुर जो himachal pradesh वाला एरिया है उस एरिया में भी यह इवेंट्स देखने को मिले। इसके फलस्वरूप क्या हो सकता है? सपोज आप किसी पहाड़ी वाले एरिया में, कोई ऊंचाई वाले एरिया में अचानक अगर कहीं न कहीं cloud burst हो रहा है, ज्यादा बारिश हो रही है, बादल फट रहा है, जो अतिरिक्त जल आया है वो इस ढलान के ऊपर जो मिट्टी है, चट्टाने हैं, उसको कहीं न कहीं क्या कर देगा, लूज कर देगा, उसको कमजोर कर देता। और उस कमजोर चट्टाने जो हैं वो गुरुत्वाकर्षण में है ना, ढलान के अंदर कहीं न कहीं इसी मड फ्लो के साथ में डाउन द स्लोप ढलान में नीचे की तरफ आ जाती है। अब चाहे वहां पे कोई जल आ, रास्ता है, सड़क है वो डिस्ट्रॉयड, कोई पुल है वो डिस्ट्रॉयड, यहाँ पे कोई खेत है वो डिस्ट्रॉयड, चाहे जी, जीव क्या हो, वनस्पति क्या हो, मानव क्या हो, बस्तियां क्या हो, ये सारी चीजों को लैंडस्लाइड भूस्खलन से नुकसान देखने को मिल सकता है। तो भूस्खलन क्या है दोस्तों? भूवैज्ञानिक घटना है। सबसे पहले तो आपको पता होनी चाहिए हुई क्यों, कि सर ग्रेविटी के कारण, गुरुत्वाकर्षण के कारण चट्टाने, मिट्टी, मलबा जो है अचानक से तेजी से डाउन द स्लोप नीचे की ओर आने लग गया है। जो पहले चट्टाने यहां हुआ करती थी, यही चट्टाने नीचे की तरफ मूव कर गई है और इसी को हमने क्या नाम दिया है दोस्तों, भूस्खलन नाम दिया है। और इसके पीछे रीजन क्या हो सकता है? बारिश उसके पीछे सिग्निफिकेंट रीजन हो सकता है। अभी kerala के वायनाड के अंदर ऐसा ही कुछ इवेंट हमें देखने को मिला और उस वायनाड में kerala में 176 लोगों की मृत्यु हो जाती है। रात को करीब जो है आपके पास में यह ज्यादा बारिश होती है, बहुत ही ज्यादा मात्रा में वहां पे आसपास के अंदर जितनी भी मिट्टी थी पहाड़ी एरिया में, ढलानी एरिया के अंदर, ऊंचाई वाले एरिया में, वो मिट्टी, वो रॉक्स जो है वो पूरी की पूरी क्या हो चुकी थी, पानी को अवशोषित करने के बाद में भारी हो जाती है। और कोई चीज जिसका वजन बढ़ चुका है, जो भारी है, वो ग्रेविटी के अंदर ढलान में नीचे आएगी। वह मिट्टी, वह चट्टाने नीचे की तरफ सरकती है। और इस बार ये एरिया कोई छोटा नहीं था, दो चार पांच गांव जो हैं उसे लगातार हताहत हो जाते हैं दोस्तों। इसके इवेंट के अगर अपन देखें तो लैंडस्लाइड्स जहां से शुरू हुई वहां से लैंडस्लाइड का मलबा कहां तक पहुंचा आपके पास में, मुड़ेकई के पास में, फिर उसके बाद में चुरमाला के पास में यह भी पहुंचा है। सो एक बहुत ही लंबे डिस्टेंस में, कम से कम 10-15 किलोमीटर के एरिया में लोग यहाँ पे हताहत हुए हैं। यहाँ पे ढलान वाले एरिया में हो, टॉपल वाले एरिया में हो, स्लाइड्स वाले एरिया में हो, चाहे फ्लो वाले एरिया में हो, लैंडस्लाइड जो है अलग अलग प्रकार से यहाँ पे होती है। और यहाँ पे इस बार जो देखी गई है वो है प्रॉपर छोर के ऊपर से जो मटेरियल है वो फिसलन भरी सतह से नीचे की तरफ फिसलता है, जिसे रोटेशनल या फिर ट्रांस कहीं कहीं जो है ट्रांसनेशनल मूवमेंट भी इसको कहा जाता है। अब सारी चीजें ये हो क्यों रही हैं? होने के पीछे रीजन है सर भारी वर्षा। अगर यहाँ पे भारी वर्षा नहीं हुई होती तो कहीं न कहीं चट्टाने मिट्टी अपनी जगह रहती। अगर चट्टान मिट्टी भारी वर्षा में जल को ग्रहण कर देता है, वो मॉइस्चर को होल्ड कर देता है। अब वो मॉइस्ट सॉइल है वो कहीं न कहीं क्या करती हैं, आगे की तरफ मूव करती हैं, उसमें फ्रिक्शन कम है, अब उसमें जो है स्टेबिलिटी कम है अब, ठीक है सर। तो जो मिट्टी है वो सैचुरेट हो चुकी है, पानी से संतृप्त हो चुकी है और वह कहीं न कहीं उसका वजन भी बढ़ चुका है, इसके कारण भी वह ढलान में नीचे की तरफ चट्टाने और मिट्टी मूव करने लग जाती। दूसरा है मिट्टी का कटाव। कई बार आप देखने की कोशिश करते हैं कि जहां पे भी पेड़ पौधे उगाए जाते हैं ढलानी एरियो के अंदर, वहां पे मिट्टी का कटाव कम होता है, क्योंकि जो वनस्पति हैं, जो जड़ें हैं, जो वेजिटेशन है, वो मिट्टी को, चट्टानों को पकड़ के रखते हैं। बट आपने करना शुरू कर दिया है, वनों को काटना शुरू कर दिया है, डिफॉरेस्टेशन होना शुरू हो चुका है और इसके फलस्वरूप जो ये संयोजक वनस्पतिक तत्व हुआ करते थे, जो इनको पकड़ के रखा करते थे, यही संयोजक तत्व हटा दिए गए। तो क्या ऐसा एरिया में मिट्टी का कटाव संभव है? अगर मिट्टी का कटाव हुआ तो क्या भूस्खलन संभव है? बिल्कुल सर। तो जैसे ही मिट्टी का कटाव बढ़ेगा तो भूस्खलन की संवेदनशीलता, सेंसिटिविटी और बढ़ जाती है उस एरिया के अंदर। भूकंप के भी झटके आ सकते हैं और भूकंप के झटकों के फलस्वरूप भी क्या हो सकता है, उस स्थान विशेष में अस्थिरता उत्पन्न हो सकती है। इंस्टेबिलिटी के कारण वो पूरा का पूरा एरिया जो है नीचे की तरफ स्लोप में आ सकता है। ठीक है, पूरे विश्व में कई जगह पे अगर हम लोग मैप, यहाँ पे मैं ये इसरो का डेटा आपको बता रहा हूं, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने एक लैंडस्लाइड एटलस जारी की है। ये लैंडस्लाइड एटलस का डेटा है दोस्तों। वहां पे बताया है कि दुनिया में भारत जो है टॉप चार देशों में आता है जहां पे हाईएस्ट लैंडस्लाइड रिस्क देखने को मिलती है। हर साल कहीं न कहीं आपके पास में लॉस ऑफ लाइफ पर हंड्रेड किलोमीटर स्क्वायर जो है देखने को मिलता है। सो आपके पास में बहुत ही ज्यादा है कि सर एक सौ स्क्वायर किलोमीटर में जो है कहीं न कहीं हमारे पास में ज्यादा खतरा देखने को मिल रहा है। भारत को तो यहाँ पे रेड में इंगित किया गया है, मतलब हर साल लगभग 600 से 700 भारत में भूस्खलन के लैंडस्लाइड्स के इवेंट्स देखने को मिल रहे हैं हमें। और भारत का ये है आपके पास में लैंडस्लाइड एटलस, जिसको बनाया है इसरो ने सैटेलाइट डेटा की मदद से, स्पेस से, सैटेलाइट से, उपग्रह से लिए गए डेटा के माध्यम से बताया गया। सबसे पहले जो, जो टेक्टोनिक प्लेट बाउंड्री है, हिमालय वाली बाउंड्री है ना, आप देखेंगे आपका जम्मू कश्मीर, himachal pradesh, उत्तराखंड वाला एरिया है, उसके बाद में सिक्किम वाला, अरुणाचल प्रदेश वाला, नागालैंड, मेघालय और ये सारा वाला एरिया, ये तमाम एरिया टेक्टोनिकली एक्टिव है। यहाँ पे प्लेट किनारा है, प्लेट बाउंड्री है, कन्वर्जिंग प्लेट बाउंड्री, और इसी कारण इस एरिया में भी कई सारी ऐसी लैंडस्लाइड एक्टिविटीज देखने को मिलती है।
उसके उपरांत है वेस्टर्न घाट, पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट वाले एरिया में भी हमको पता है साउथ वेस्ट से आने वाली, दक्षिण पश्चिम से आने वाली मानसून की पवनें इसके पश्चिमी सतह पे टकराती हैं, विंडवर्ड साइड में टकराती है, ज्यादा बारिश करती है। अगेन हमने बताया 70-80 मिलीमीटर पर आवर, इतनी बारिश अगर हो जाती है तो इन पहाड़ों के लिए जो कि कहीं ना कहीं वेस्टर्न घाट्स भी क्या है, फॉल्ट माउंटेन्स है, फॉल्ट माउंटेन्स या ब्लॉक माउंटेन्स है, ये कोई ट्रू माउंटेन्स नहीं है, अनकंसोलिडेटेड सेडिमेंट्स है। कभी गए हो वेस्टर्न घाट, गए हो kerala गए हो, मेरी पढ़ाई वहां से हुई है तो मैंने kerala में देखा है पूरा मिट्टी के ढेले है भाई, और कुछ नहीं है। सड़कें उस पर बनी हुई है, घर उस पर बना हुआ है, पहाड़ियां है, उसी पे खेती हो रही है। अब जब ऐसे एरिया में ज्यादा से ज्यादा आप इंफ्रास्ट्रक्चर बना देंगे और अभी कभी बारिश हो गई तेज, जैसे कि वायनाड में हुई, इस बार कहां पे हुई दोस्तों, वायनाड में हुई, और वो वायनाड की इस भारी तीव्र वर्षा के कारण रातों रात क्या हो चुका है, वहां पे कई सारे एरिया में मडस्लाइड्स, लैंडस्लाइड, भूस्खलन देखने को मिले हैं, लोग हताहत हुए हैं। ये रहा आपके पास में पालक्कड़ के ऊपर, कोड़ीकोड के ऊपर ये रहा वायनाड वाला एरिया, ये याद रहेगा आपको, वायनाड वाला एरिया है ना, ये kerala का मैप है प्रॉपर। यहाँ पे ये सारे डेटा बताए गए हैं कि कहाँ पे ज्यादा देखने को मिला। देखो इडुकी, इडुकी डैम यहाँ पे है, यहाँ पे भी लैंडस्लाइड सबसे ज्यादा होती है बारिश के कारण। अब ये भी डेटा जो है उसी लैंड एटलस से है, इसरो की वेबसाइट से है। आप यहाँ पे देखेंगे आ, आ, कहीं न कहीं वायनाड जो है तेरहवें नंबर पे जो है सबसे ज्यादा जो है एक्सपोजर है लैंडस्लाइड को लेकर के, तेरहवें नंबर पे, थर्टीन नंबर पे पूरे भारत में जितने भी जिले हैं, डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहां लैंडस्लाइड्स आती हैं, थर्टींथ नंबर पे था। और अभी आप देखने की कोशिश करेंगे रुद्रप्रयाग, टेहरी गढ़वाल, त्रिशूर, राजौरी, पालक्कड़, पूंछ, यहाँ इन एरिया में बहुत ज्यादा मात्रा में लैंडस्लाइड्स, भूस्खलन आपको देखने को मिलते हैं। अब इनको रोका कैसे जा सकता है? क्या आप बारिश को, बादल को फटने से रोक सकते हो, बारिश को होने से रोक सकते हो? नहीं सर, यह कहीं न कहीं जलवायु परिस्थितियां हैं, जलवायु परिस्थितियां मानव मात्र के हाथ में नहीं है। हम तो अभी भी अध्ययन कर रहे हैं कि ये कैसे हो रहा है, कैसे नहीं हो रहा है, मानसून या फिर जलवायु परिवर्तन के पीछे क्या कारक है। तो सर ज्यादा बारिश होने से आप रोक पाओगे? नहीं रोक पाओगे। तो क्या हो सकता है, सपोज बादल फट गया, सपोज ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट हो गई, तो उसके बाद आप क्या कर सकते हो? आप इन चीजों को रोक नहीं सकते हैं, सिर्फ मिटिगेशन के मेजर्स लेके आ सकते हैं, मतलब शमन। आप किस तरीके से रोकथाम, उपचार क्या कर सकते हैं कि सपोज अगर लैंडस्लाइड हो गई तो क्या किया जा सकता है, सपोज अगर वहां पे अचानक से जो है बाढ़ आ गई, फ्लैश फ्लड्स आ गई तो क्या किया जा सकता है। सो यहां पे सबसे पहली चीज तो ढलान से आ रहा है, तो ढलान के ऊपर जितने भी ये हैवी, जितने भी ये भारी भारी आपके पास में एलिमेंट्स हैं, इन मटेरियल को वहां से हटा देना चाहिए, क्योंकि ये भारी मटेरियल ही बारिश के टाइम सबसे पहले मूव करके नीचे की तरफ आएंगे और भूस्खलन का कारण बनने वाले हैं। दूसरा, इन ढलानों के ऊपर है ना, सीड्स के ऊपर, माउंटेन्स के ऊपर कोई भी जंक को इकट्ठा ना रखे। अगर आपका घर या इसी एरिया, इस एरिया के आसपास में है तो कभी भी कचरे को, जंक को, हैवी मटेरियल को इस एरिया में इकट्ठा होने से, ढलान में या माउंटेन टॉप पे इकट्ठा होने से रोके, क्योंकि यह भार डालेगा इस ढलान पे और ये ढलान पे ज्यादा बारिश होने के फलस्वरूप भूस्खलन, लैंडस्लाइड देखने को मिल सकता है। तीसरा, जब भी आप अपना घर बनाएं तो घर की छत जो है आपके पास में उसके ऊपर प्रॉपर शेड जरूर होना चाहिए, क्योंकि गलती से भी अगर कोई भी यहां पे लैंडस्लाइड या फिर मडस्लाइड होता है तो वह छत के बाद में गुरुत्वाकर्षण के कारण वापस वह नीचे की तरफ चला जाए, तो जो ये मड होगा, जो कचरा होगा, वो भविष्य में नीचे की तरफ चला जा सकता है, आपका घर जो है वह सेफ रहेगा, पहली बात। और दूसरा, जहां पे एज है, जहां पे ढलान का किनारा है, उससे काफी दूर आपको अपना घर बनाना चाहिए। एग्जैक्ट ढलान के पास में घर नहीं बनाना चाहिए। Structure should be away from the edges as well. तीसरा यहां पे बोला है कि भैया जो नीचे ढलान के नीचे जो लूज मिट्टी है, है ना, जो कमजोर मिट्टी है, उसको हटाया जाए और यहां पे कहीं ना कहीं डेंसर मटेरियल, कोई कंक्रीट लगा दिया, कोई पत्थर लगा दिया, कोई लेवाइज बना दिए, कोई रिटेनिंग वॉल बना दिया आपने, और इस माध्यम से कल की तारीख में ये एरिया लैंडस्लाइड करता भी है, भूस्खलन करता भी है, इसका रिहायशी एरिया पे कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। रिटेनिंग वॉल जैसी स्ट्रक्चर्स बनाई जा सकती है एटसेट्रा। तो दोस्तों हम cloud burst या ग्लेशियल लेक्स आउटबर्स्ट को नहीं रोक सकते, हम ज्यादा बारिश को भी नहीं रोक सकते, बाढ़ को भी नहीं रोक सकते, बट इससे बचने के उपाय जरूर किए जा सकते हैं, शमनकारी मिटिगेशन इंपैक्ट किए जा सकते हैं। आप मुझे जरूर लिख के बताएं आपको ये जानकारी कैसी लगी, और हाँ, आपके कोई भी प्रश्न है, क्वेरीज है, आप मुझे रीच आउट कर सकते हैं टेलीग्राम पे at J J sir UPSC, capital letters में है, कोई स्पेस नहीं है। कोई भी कमेंट है, क्वेरी है, आप बताइएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा ये वीडियो, ये लेसन आपको कैसा लगा। ऐसी ही रोचक जानकारी कम से कम समय अवधि में 10-15 मिनट में लाते रहेंगे आप सभी के समक्ष। अंटिल देन थैंक यू, जय हिंद, सर्वदा शक्तिशाली and God bless you all.